Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood and आज इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं NTA UGC NET paper one में कम्युनिकेशन यानी कि संचार यूनिट का एक बहुत ही ज़्यादा important and most repeated topic जिसका नाम है मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन। सो इस वीडियो लेक्चर में MCQs की मदद से कम्युनिकेशन के सभी मोड्स को हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ यहाँ पे हर एक चीज मैं आपको समझाऊंगी ताकि आप लोग कॉन्सेप्ट्स को इजीली समझ भी जाओ एंड एग्जाम में करेक्ट आंसर को भी इजीली आइडेंटिफाई कर पाओ। इसी के साथ स्टूडेंट्स UGC NET paper one के नए बैच में ये हमारा लेक्चर नंबर सिक्स है। सो, अगर आप लोगों ने अभी तक प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो you can check the description box, मैंने वहां पे ऑलरेडी लिंक ऐड कर दिया है। सो क्वेश्चंस पे बढ़ते हैं। उस पे जाने से पहले आप सभी को पता होना चाहिए कि Paper 1 में यूनिट फोर होती है कम्युनिकेशन, जिसका UGC NET के अकॉर्डिंग ये कंप्लीट सिलेबस मैंने आपके सामने शेयर किया हुआ है। सो वन बाय वन यहाँ से हम एक एक टॉपिक उठाएंगे एंड हर एक टॉपिक के कॉन्सेप्ट्स मैं आपको MCQs की मदद से क्लियर करवा दूंगी। इसी के साथ पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जहां पे पूछा गया है organisational communication can be equated with. ठीक है, सो आप लोगों को पता है ऑर्गेनाइजेशन या किसी भी कंपनी में जब कम्युनिकेशन होता है तो वो किस तरह का कम्युनिकेशन होता है, इंट्रापर्सनल, इंटरपर्सनल, ग्रुप कम्युनिकेशन या फिर मास कम्युनिकेशन। तो अगर आप लोगों ने स्टूडेंट्स मेरे प्रीवियस लेक्चर्स देखे हैं तो आपको पता होगा कि intra communication and inter communication क्या होता है। इंट्रा में होता है जब एक पर्सन अपने आप से ही बात करता है। कई बार हम लोग मन में कुछ सोचते हैं, कुछ लोगों को शीशे के सामने बोलने की आदत होती है, इस तरह से जो चीजें होती हैं, यानी कि एक पर्सन सिर्फ अपने आप से ही अब उस समय पे बात कर रहा है, वो होता है इंट्रा पर्सनल कम्युनिकेशन। ठीक है, उसके बाद आता है फिर हमारे पास इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। इंटरपर्सनल में होता है एक पर्सन किसी दूसरे पर्सन से बात करता है, वन टू वन कम्युनिकेशन होता है, इससे ज्यादा लोग उसमें इन्वॉल्व नहीं होते। अब देखो ये दोनों ऑप्शंस को हमने पहले ही एलिमिनेट कर देना है, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन में किसी कंपनी में ऐसा तो नहीं है कि कोई पर्सन अपने आप से बात करेगा या कोई पर्सन किसी सिर्फ एक ही पर्सन से बात करेगा, ये चीजें नहीं होती है। वहां पे ग्रुप कम्युनिकेशन होता है। ठीक है, ग्रुप कम्युनिकेशन का मतलब क्या होता है कि ऐसा हो सकता है एक पर्सन बहुत सारे लोगों से बात कर रहा है, एक बहुत बड़ा ग्रुप है लोगों का, वो दूसरे बड़े ग्रुप से बात कर रहा है। बड़े ग्रुप का मतलब यहाँ पे ये भी हो सकता है कि इस ग्रुप में फिफ्टी लोग हैं, इस ग्रुप में फिफ्टी लोग हैं, या फिर ये हो सकता है कि इस ग्रुप में दो से चार लोग हैं, दूसरे ग्रुप में भी दो से चार लोग हैं। ठीक है, ये होते हैं ग्रुप कम्युनिकेशन। या फिर हम बोल सकते हैं कि एक मीटिंग चल रही है जहां पे बहुत सारे लोग इस तरह से बैठे हुए हैं एंड वो कम्युनिकेट कर रहे हैं, अपनी बातें जो है वो शेयर कर रहे हैं एक दूसरे के साथ। ठीक है, so this is called group communication. So जब भी ऑर्गेनाइजेशन की बात होती है तो हमेशा आप लोगों को ग्रुप कम्युनिकेशन पे ही फोकस करना है।
नेक्स्ट होता है मास कम्युनिकेशन, ये मैं नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताती हूँ। सो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है the mode of communication that involves a single source transmitting information to a large number of receivers simultaneously is called. ये वाली जो डेफिनेशन है ये एज इट इज किसकी डेफिनेशन दी गई है, ये दी गई है मास कम्युनिकेशन की डेफिनेशन। ठीक है, क्या बोला गया है इसमें, अगर कोई एक पर्सन एक साथ बहुत सारे लोगों को, मान लीजिए यहाँ पे सौ लोग हैं, दो सौ लोग हैं, पाँच सौ लोग हैं, इससे ज्यादा लोग हैं, इतने सब लोगों को अगर एक पर्सन एक साथ कोई मैसेज देता है उस चीज को मास कम्युनिकेशन बोला जाता है। ठीक है, जैसे कि अगर हम लोग UGC NET ऑफलाइन बैचेस की बात करें तो वहां पे क्या होता है, सौ दो सौ बच्चों के बैचेस होते हैं, लेकिन एक ही टीचर होते हैं पढ़ाने वाले। ठीक है, वही लिखा है ना, देखो सिंगल सोर्स यानी कि एक पर्सन ट्रांसमिट करता है, इंफॉर्मेशन देता है, इंफॉर्मेशन किसको, लार्ज नंबर ऑफ रिसीवर्स यानी कि बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे रिसीवर्स को। ठीक है, अब देखो यहाँ पे तो इन्होंने एज इट इज डेफिनेशन लिखी है, लेकिन UGC NET exam में मास कम्युनिकेशन के क्वेश्चन इस तरह से भी पूछे जाते हैं कि मान लीजिए कोई भी लीडर है एबीसी नाम के, ठीक है, ये लीडर का नाम है, ये लीडर मान लीजिए कि गुजरात में जाते हैं इलेक्शन से पहले एंड उन्होंने वहां पे पांच हजार लोगों को एक साथ अपनी बात कही, इस तरह से एग्जाम्पल दिया जा सकता है। तो आपको पता होना चाहिए कि ये कौन सी कम्युनिकेशन है, ये मास कम्युनिकेशन है। सिर्फ यहाँ पे एक ही पर्सन को बोलने की परमिशन है, एक ही पर्सन इंफॉर्मेशन दे सकता है। ठीक है, वहीं ग्रुप कम्युनिकेशन का एक एग्जाम्पल और मैं आप लोगों को बताती हूँ जो कि हमने प्रीवियस क्वेश्चन में पढ़ा था, यहाँ पे आप देख सकते हो। ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन में होता है, जैसे कि स्कूल में आप लोगों को बोला जा सकता है कि कोई स्कूल है जिस स्कूल का नाम एबीसी है, वहां के टेंथ क्लास के बच्चे एक डिबेट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ठीक है, डिबेट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं या फिर टीचर ने उन बच्चों को कोई टॉपिक दे दिया, मान लीजिए सोशल वर्क से रिलेटेड कोई टॉपिक यहाँ पे टीचर ने उन बच्चों को दे दिया एंड बोला कि इस पे आप लोग डिस्कशन करो, इसके बारे में अपने व्यूज बताओ, तो वो कौन सी कम्युनिकेशन होगी, वो ग्रुप कम्युनिकेशन होगी। ठीक है, सो आई होप ये दोनों क्वेश्चंस की मदद से एंड जो रियल लाइफ एग्जांपल्स मैंने बताए हैं इनकी मदद से आप कम्युनिकेशन में ग्रुप और मास कम्युनिकेशन दोनों को समझ भी चुके हो एंड इनमें डिफरेंस भी अब आप लोगों को क्लियर है। बहुत से बच्चे हमें यही बोलते हैं कि एग्जाम में ये दोनों ऑप्शंस आते हैं तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं, तो मैंने आज पूरी कोशिश की है कि आपको ये डाउट जो है बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। सो अगर डाउट बिल्कुल क्लियर है तो कमेंट करके मुझे बता दीजिए। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले आप सभी के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं लेकर के आई हूँ, वो ये है कि आप सभी को ये तो पता ही होगा कि UGC NET exam में हमारे पेपर पैटर्न को दो सेक्शंस में डिवाइड किया जाता है, paper one and paper two.
सो Paper 1 जो होता है ये सभी के लिए कॉमन होता है, जिसमें कि टोटल 50 MCQs पूछे जाते हैं एंड टोटल 10 यूनिट्स होती हैं। सो Paper 1 में अगर हम लोग एक स्मार्ट स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हैं तो बहुत ईजिली ये पेपर हमें JRF लेने में मदद करता है। सो Paper 1 की तैयारी के लिए Global Online की टीम ने आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक new and fresh batch launch किया है। इस बैच में हम आपको Paper 1 का कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड कराते हैं। सो इसमें full syllabus notes, full syllabus video lectures हम आपको देते हैं। सो डेली हमारे चैनल पर लाइव सेशंस आपको मिलेंगे, साथ ही रिकॉर्डेड सेशंस भी आपको हम देते हैं इन केस अगर आप लाइव लेक्चर्स अटेंड ना कर पाओ। साथ ही 60+ mock tests हम आपको देते हैं जो कि आपकी फाइनल रिवीजन में मदद करेगा एंड इसमें से एज इट इज क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। Last 10 ईयर क्वेश्चन पेपर्स हम आपको देते हैं विद सॉल्यूशन, जिससे कि आपको एक आइडिया हो जाता है कि किस तरह से किस डिफिकल्टी लेवल के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। एंड साथ ही 2000 प्लस MCQ PDF हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, जिसमें से कि हमने most repeated and most expected questions की सीरीज भी इसमें इंक्लूड की है with solution and detailed explanation. ये क्वेश्चंस आपकी क्विक रिवीजन में बहुत मदद करेंगे। सो ये कंप्लीट कोर्स के बेनिफिट्स ये हैं कि एग्जाम से पहले हम आपका पूरा सिलेबस कवर तो करवाएंगे ही, इसके साथ ही एक से दो बार फुल सिलेबस रिवीजन की भी हम आपको गारंटी देते हैं, राइट। सो जरूर इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए स्टूडेंट्स आपको करना क्या है, स्क्रीन पर ये जो दो नंबर्स आपको नजर आ रहे हैं, ठीक है, स्क्रीन पर ये जो दो नंबर्स नजर आ रहे हैं, किसी भी एक नंबर पे व्हाट्सएप की मदद से आप कांटेक्ट कर सकते हो। एंड इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ चार हजार रुपए। एंड लगातार आप इस कोर्स को दो साल तक यूज कर सकते हो। सो स्टूडेंट्स, अगर आप इंग्लिश मीडियम में एग्जाम देने वाले हो या फिर हिंदी मीडियम में एग्जाम देने वाले हो, ये कंप्लीट कोर्स आपको दोनों ही लैंग्वेजेस में मिलेगा। ये डेली लाइव लेक्चर्स आपको दोनों ही लैंग्वेजेस में हम प्रोवाइड कराते हैं, राइट। सो जल्दी से इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए, लिमिटेड सीट्स बाकी है एंड फिर उसके बाद इस कोर्स की फीस भी नेक्स्ट वीक से बढ़ने वाली है, तो आप इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके साथ ही स्टूडेंट्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, अगर डेमो क्लासेस देखना चाहते हो जो कि बिल्कुल फ्री है, तो उसके लिए आपको हमारा ऐप Global Online डाउनलोड करना होगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद मोबाइल नंबर से लॉगिन करोगे तो एक इस तरह की स्क्रीन आपके सामने आएगी, जहां पर जाना होगा आपको स्टोर सेक्शन पे। स्टोर सेक्शन पे जाने के बाद आपको सर्च बार में जाकर के UGC NET Paper 1 लिखना है या फिर ऑल कोर्सेज में जाके आप यहाँ पे देख सकते हो। जैसे ही UGC NET Paper 1 type करोगे आपके सामने इसका ओवरव्यू आ जाएगा, जो कि ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। फिर जाना है आपको कंटेंट सेक्शन पे, जहां पे यूनिट वाइज सेपरेट फोल्डर्स मैंने आपके सामने रखे हुए हैं। इसमें से एज इट इज बहुत बार आप देख सकते हो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पे आपको फ्री कुछ कंटेंट भी मिल जाएगा जिसमें demo notes, demo video lecture सब अवेलेबल है। चाहो तो इन नंबर्स पर कांटेक्ट करके भी आप डेमो लेक्चर्स को देख सकते हो, ठीक है।
सो, बढ़ते हैं फिर अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर। इसमें पूछा गया है the term grape vine is also known as. So grape vine term जो होती है ये किससे रिलेटेड होती है? ये होती है हमारी इनफॉर्मल कम्युनिकेशन से रिलेटेड। ठीक है, इसमें ज्यादा कुछ भी नहीं सोचना, बस जहां पे ग्रेप वाइन मिल जाए वहां पे इनफॉर्मल कम्युनिकेशन पे आपने टिक कर देना है। ठीक है, अब देखो बाकी की कम्युनिकेशन क्या होती है। पहले तो देखो मैं आपको ये बता देती हूँ, informal communication and formal communication दो चीजें हैं। फॉर्मल होती है जैसे कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में कम्युनिकेट करते हैं कि बहुत अच्छे से बहुत ही तरीके से बात की जाती है, कोई फालतू बात नहीं होती। इनफॉर्मल कम्युनिकेशन कुछ भी हो सकती है जिसमें कि हम लोग आ, होता है ना जनरली स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आपस में कैसे फ्रेंड्स बात करते हैं, वो बहुत formally hi good morning good night इस तरह से बात नहीं करते, वो बहुत इनफॉर्मली बात करते हैं। अब ठीक है, सो ये होती है grape vine communication. General talks जो होती हैं वो सब इनफॉर्मल में आती है। हॉरिजॉन्टल, अगर दो लोग एक ही लेवल पे हैं एंड वो कम्युनिकेट कर रहे हैं आपस में, तो उस चीज को बोला जाता है हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन। ठीक है, जैसे मान लीजिए कि एक ही कंपनी में दो डिपार्टमेंट्स हैं, दोनों के एचआर अगर आपस में बात कर रहे हैं, कोई कम्युनिकेशन कर रहे हैं, उसको बोलेंगे हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन, राइट। उसके बाद आता है अपवर्ड कम्युनिकेशन। मान लीजिए एचआर के अंडर कोई एम्प्लॉय ए है, सो, अगर एम्प्लॉय ए एचआर के पास जाता है, अपने हायर लेवल के पर्सन के पास जाके बात करता है, तो वो अपवर्ड कम्युनिकेशन होगी। एंड वहीं अगर दूसरे डिपार्टमेंट का एचआर किसी एम्प्लॉय बी के पास जाकर के कुछ बोलता है तो वो डाउनवर्ड कम्युनिकेशन होगी। ठीक है, Next question is which of the following modes of communication can be employed in a classroom for effective teaching? तो क्लासरूम में अगर कम्युनिकेशन हो रही है, बातचीत हो रही है, तो इफेक्टिव उसको बनाने के लिए किन चीजों की सबसे ज्यादा जरूरत होती है? टॉप डाउन कम्युनिकेशन होना चाहिए, यानी कि एक टीचर एक स्टूडेंट से बात करे ऐसा होना चाहिए। आइकॉनिक कम्युनिकेशन होना चाहिए, इक्वल लेवल पे कम्युनिकेशन होना चाहिए। एसोसिएशनल, यानी कि जो चीज हम टॉपिक पढ़ा रहे हैं एसोसिएटेड रहना है हमें उसी चीज पे, भटकना नहीं है वहां से। डिसएसोसिएशनल, तो देखो सी एंड डी, जहां पे आपको सी और डी साथ में दिखेंगे वो ऑप्शन तो पहले ही गलत कर दो, क्योंकि एक बार में या तो एसोसिएशनल हो सकता है या तो डिसएसोसिएशनल हो सकता है। ठीक है, तो सी और डी यहाँ पे है, इसको हम डिलीट कर देंगे। नेक्स्ट है सिंबॉलिक, यानी सिंबल्स की मदद से। अगर मैं मान लीजिए हमारा ऑफलाइन क्लासेस हैं, ऑनलाइन नहीं पढ़ रहे हो, ऑफलाइन किसी कंप्यूटर सेंटर में जाकर के आप पढ़ रहे हो या फिर कोचिंग सेंटर में जाकर के आप पढ़ रहे हो, वहां पे अगर मैं आपको सिंबल की मदद से UGC NET की तैयारी करवाऊं तो क्या आप लोग समझोगे? ठीक है, तो वो सिंबल्स जो हैं कहीं ना कहीं इफेक्टिव बनाते हैं।
ठीक है, ऐसा नहीं है कि पूरा सिंबॉलिक यहाँ पे बात की गई है, कहीं ना कहीं वो वर्बल भी होता है बट उसमें सिंबॉलिक भी इंक्लूडेड होती हैं चीजें। एंड एब्स्ट्रैक्ट यानी कि सार उसका हमें बताना होता है। सो इसमें अगर देखें सो राइट आंसर है B C, B C and E. ठीक है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है एंड बहुत इंपॉर्टेंट भी है। लास्ट क्वेश्चन है एंड इसके बाद एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क क्वेश्चन होगा जिसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताओगे। So in circular communication the encoder becomes a decoder when there is. So इसमें एनकोडर और डिकोडर दो नई टर्म्स आप लोगों ने सुनी होगी। ए और बी दो लोग हैं, मैं ए को एनकोडर बोलती हूँ और डी को मैं डिकोडर बोलती हूँ। ठीक है, सो इसमें देखो क्या होता है कि जैसे ए ने बी के पास गया और कोई बात बताने लगा, जो बात बताता है, जो मैसेज दे रहा है वो होता है एनकोडर, जो मैसेज को रिसीव कर रहा है वो होता है डिकोडर। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, बी ने वो बात सुनी, फिर बी ने अपना कोई पॉइंट उस बात पे बताया ए को, तो इस समय पे बी क्या है, बी है एनकोडर एंड ए है डिकोडर, राइट। सो यहाँ से आई होप आप लोग एनकोडर और डिकोडर समझ चुके हो। सो इसमें बात की गई है सर्कुलर कम्युनिकेशन की। इस तरह से अगर कम्युनिकेशन हो रहा है, सो बात बोलने वाला जब डिकोडर बन जाता है, ठीक है, सो वहां पे क्या होगा, इसका मतलब क्या चल रहा है, वो फीडबैक चल रहा है। सेम चीज मैंने आप लोगों को ए और बी का एग्जाम्पल लेकर के भी बताई है। ठीक है, ए और बी का एग्जाम्पल लेकर के भी बताई है। इस क्वेश्चन में देखो ध्यान से यही पूछा गया है कि जो एनकोडर है, एनकोडर अगर डिकोडर बन जाता है, यानी कि ए जो है पहले बोल रहा था, उसके बाद ए अब सुनने वाला बन गया है, तो जो पहले सुनने वाला था इसका मतलब क्या है, वो बोलेगा, यानी कि वो क्या दे रहा है, वो अपना फीडबैक दे रहा है, प्रतिपुष्टि दे रहा है किसी बात को लेकर के, राइट। इसी पर बेस्ड अब एक क्वेश्चन है, होमवर्क क्वेश्चन। अब देखो स्टूडेंट्स, इसका आंसर आप मुझे क्या करोगे, कमेंट करके बताओगे। सही होगा तो मैं वहां पे आपका रिप्लाई जरूर करूंगी। एंड अगर आपका क्वेश्चन गलत है, ठीक है, सो आपको क्या करना है, उसको देखने के लिए जो ऐप मैंने आप लोगों को बताया, ग्लोबल ऑनलाइन ऐप, उस ऐप को बिल्कुल फ्री में आपको डाउनलोड करना है। कुछ भी आपको नहीं करना है यहाँ पे अभी तक, ठीक है। ऐप को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना है एंड वहां पे जा करके इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को मिल जाएगा, वो भी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। इससे क्या होगा, आपको आंसर भी मिल जाएगा, आपके लिए फ्री कंटेंट मैं लेकर के आई हूँ एंड डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी वहां पे आपको मिल जाएगी, ठीक है। सो आपको करना क्या है, ये जो कोर्स मैंने यहाँ पे अभी आप लोगों को बताया था, देखो स्टूडेंट्स, ये जो कोर्स मैंने यहाँ पे अभी आप लोगों को बताया था, इसी कोर्स में, ठीक है, यहीं पे कंटेंट सेक्शन में ही आप लोगों को इवैल्यूएशन टेस्ट नाम का एक फोल्डर मिलेगा।
इवैल्यूएशन टेस्ट नाम का एक फोल्डर मिलेगा, उस टेस्ट में जा करके आप लोगों को इसके आंसर मिलेंगे। वीकली जितने भी क्वेश्चंस हैं सबके आंसर डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ वहां पे आपको मिल जाएंगे। सो ग्रेप वाइन का मतलब क्या होता है? फॉर्मल, इनफॉर्मल, क्रिटिकल या फिर corporate. So right answer comment कीजिएगा। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.